शिमला शहर वप्रदेश में बढ़ रही वहनों की तादाद और आए दिन हो रही सडक दुरगटनाओं को देखते हुए सरकार को शहर में खाली स्थानों पर छोटी छोटी पार्किंग बनानी चाहिए ऐसे कुछ सुझाव शिमला में आयोजित एक पत्रकार वारता के दौरान महाजन सभा हिमाचल प्रदेश ने सरकार को दिये सडक दुरगटनाओं को देखते हुए तंग सडकों पर RCC की दिवारें और ग्रिल्ज लगानी चाहिए ताकि सडक दुरगटनाओं पर अंकुष लगाया जा सके ये सुझाव शिमला में आयोजित एक पत्रकार वारता के दौरान हिमाचल प्रदेश महाजन सभा ने सरकार को दिये है सभा के अध्यक्ष हरीचन गुपता ने कहा कि अभी हाल ही में शिमला के खडीनी के जंजीरी में हुई स्कूली बस दुरगटना भी तंग सडक और सडक के साथ ग्रेल्ज ना लगे होने के कारण हुई जो की बहुत ही दुरभागे पूर्ण और दुखद घटना है हरीचन गुपता ने बताया कि वो इस सम्बंद में सरकार को भी जरूरी सुझाव देंगे उन्होंने बताया कि हिमाचर प्रदेश उचनयायल में भी एक PIL दायर करके सरकार को इस सम्बंद में जरूरी तिशा निर्देश जारी करने की अपील करेंगे महाजन सभा ने आम लोगों से भी इस दिशा में सरकार को जरूरी सुझाव देने की अपील की है ताकि लोग दुरगटनाओं का शिकार ना हो सके उनसे कराय ले इस चीज के जो खर्च आयेगा बहुत खर्चा आना है मैं समझता हूं लेकिन ये प्राइलिटी की बात है मैं माने मुखे मंतरी जी बहुत परिश्रमी है और उनके मन में बड़ा दुख दर्द है उनसे मेरा बड़ा निवेदन है और गोविज निंग ठाकुर ठाकुरर ट्राइलिश से के इंख टारा बसलं को चेंज कर दीजिए इम ये जुगरी में जो बस मैं देखता हूं मैं यि लोग के 5 बस चलता हूं मैं कारव में यह नी चलता हूं वहाँ पर क्या होता है कि सड़कें बड़ी तंग है दोनों तरफ बारियां लगी वी है और सड़कों के दोनों तरफ सीनिर सीजिन बच्चे बज़ुर्ग और सारे लोग पैदल चलते हैं उनको पैदल चलने में कितनी कटनाई आती है अब भी मुख्य मांगे कहा रही है तो सड़क के किनारे जो है वो लगाई जाए शिमला शहर में सब से प्रास्मिक तोर पर ताकि स्कूल के बच्चे ठीक चल सके उसमें एंगल लगाए जाए उसमें परकिंग बनाए जाए और साथ में जितने भी मंकान मालिक शिमला के अंदर है उनसे मैं अनुरोद करता हूं इ अगर बच्चों का उनके साथ प्यार है और दुख दर्द है तो उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि वो अपने धात्य मंजल में अपनी अपनी पार्किंग को अलग बनाए ब्यूरा रिपोर्ट सिटी चैनल शिमला